Welcome साथियों, मुख्यमंत्री ladli behna yojana एवं मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana से संबंधित एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, मुख्यमंत्री ladli behna yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में बारह सौ पचास रुपये की जो आठवां किस्त है दोस्तों, उसे ट्रांसफ़र कर दिया गया। और दोस्तों 10 तारीख से दोस्तों ये जो पैसे हैं वो लाभार्थियों के खाते में क्रेडिट होना स्टार्ट हो चुका था। और साथियों वर्तमान में भी काफ़ी सारे लाभुकों के खाते में जो पैसा है वो क्रेडिट हो रहा है। जो डेटा बताया गया था साथियों उसके आधार पर यह बात कही गई थी कि साथियों 11 तारीख तक जो है लाभार्थियों के खाते में पैसे क्रेडिट होंगे। डीबीटी के माध्यम से पैसे क्रेडिट किए जाते हैं तो इसमें थोड़ा समय लगता है और स्टेप बाय स्टेप लाभार्थियों के खाते में जो पेमेंट की प्रक्रिया है उसे पूरी कर दी जाती है। अभी भी काफ़ी सारे ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने हमारे वीडियोस के अंदर कमेंट किया है कि अभी तक उनके खाते में पैसे रिसीव नहीं हुए हैं, लेकिन काफ़ी सारे लाभुकों ने कमेंट करके हमें यह भी जानकारी दी है कि उनके खाते में पैसे अब रिसीव हो चुके हैं। तो साथियों अगर अभी तक आपको पैसे रिसीव नहीं हुए हैं तो साथियों इंतज़ार कीजिए, आज शाम तक सभी लाभार्थियों के खाते में पैसे क्रेडिट कर दिए जाएंगे और 100% जो पेमेंट है वो भी प्रोसेस कर दी जाएगी। तो साथियों जितने भी लाभार्थी मुख्यमंत्री ladli behna yojana को लेकर इंतजार कर रहे हैं आठवां किस्त प्राप्त करने को लेकर अपने खाते के अंदर, तो साथियों ऐसे सभी लाभुकों को पैसे रिसीव होंगे। आ, जैसे ही प्रोसेस होगी सीरियली लाभार्थियों के खाते में पेमेंट होना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी काफ़ी सारे लाभुकों को पैसे मिले हैं, जितने भी लाभुक अभी बचे हुए हैं ऐसे सभी लाभुकों के खाते में जो पैसे हैं वो भी डाल दिए जाएंगे। अब साथियों बात करते हैं कि कुछ अपडेट ऐसे आ रहे थे जिसमें बताया जा रहा था कि मुख्यमंत्री ladli behna yojana का जो पैसा है उसे ट्रांसफ़र करने के बाद लाभार्थियों के खाते में मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana का भी पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो साथियों क्या अपडेट है ऑफिशियली, क्या गवर्नमेंट की तरफ से इसको लेकर जानकारी दी गई है, क्या कहीं पर इस तरीके की जानकारी पब्लिश की गई है और बताया गया है कि लाभार्थियों को पैसे मिलेंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को जो गवर्नमेंट की ऑफिशियल सोशल साइट्स है वहाँ पर लेकर चलता हूँ और फिर स्टेप बाय स्टेप पर जानकारी देता हूँ कि क्या गवर्नमेंट की तरफ से मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana को लेकर कोई जानकारी अभी तक दी गई है या फिर नहीं। तो साथियों देख सकते हैं यह है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की official Twitter handle chief minister MP के नाम से। और जैसे ही दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो मुख्यमंत्री ladli behna yojana के तहत जो लाभार्थियों को पैसे दिए गए हैं उससे संबंधित यहाँ पर पोस्ट किए गए हैं, जिसमें आपको डॉक्टर मोहन यादव के द्वारा जो पैसे ट्रांसफ़र किए गए उसके बाद क्या जानकारी दी गई उससे संबंधित यहाँ पर आपको वीडियोस भी देखने को मिलेंगे और जो डिटेल्स लिखे गए हैं उससे संबंधित जानकारी भी आपको देखने को मिलेगी। तो साथियों जो पैसे ट्रांसफ़र किए गए थे उसके उसमें ladli behna yojana के तहत लाभार्थियों को दिए गए थे पैसा और उसी के साथ जो पेंशन का पैसा देना था लाभार्थियों को वो भी एक साथ जो है क्रेडिट किए गए थे। बाकी अभी मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana को लेकर पोर्टल के अंदर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन साथियों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से यह जानकारी दी गई है कि 10 से 15 जनवरी तक मकर संक्रांति के अवसर पर योजनाओं का दोस्तों जो परिसंपत्ति है उसे वितरण किया जाएगा, जिसमें क्या मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana को भी सम्मिलित किया गया है इससे संबंधित ऑफिशियल जानकारी तो नहीं दी गई है, लेकिन अनुमान है कि 15 जनवरी तक मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana को लेकर ऑफिशियल गवर्नमेंट की तरफ से कुछ अपडेट दी जाए।
और अगर लाभार्थियों को पैसे ट्रांसफ़र की जाएगी तो दोस्तों उससे पहले ही जानकारी प्रोवाइड की जाएगी और बताया जाएगा कि कितने लाभार्थी इसके अंदर जो है सम्मिलित किए जाएंगे। तो साथियों चैनल पर हमारा बने रहिएगा, क्योंकि जैसे ही ऑफिशियल कोई भी जानकारी आएगी तो सबसे पहले जानकारी हमारे चैनल के थ्रू आप सभी को प्रोवाइड किया जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।